हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। आओ सीखे इंग्लिश पढ़ना, वो भी हिंदी में। उसका ये पार्ट छवा लेसन है, पार्ट पाँच है। जो लोग नए हैं वे जान लें कि प्रवर्तक spoken English full reading course, जो कि चार से सभी उम्र के बच्चों के लिए, लोगों के लिए है, जिसके लिए आपको मेरे चैनल पर जाना होगा। उसके लिए आप अपने वीडियो के नीचे नाम पर क्लिक करेंगे, फिर आप चैनल पे पहुंच जाएंगे, जहां पर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे। उसके लिए प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे और फिर जहां पर आपको सभी प्लेलिस्ट दिखेगी, जिसमें से सीखे इंग्लिश पढ़ना 2017 पर आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको पूरे रीडिंग के लेसन मिल जाएंगे, जिससे आप सीक्वेंस से एक के बाद एक देखें और पूरे कोर्स को करें। तो आइए शुरू करते हैं लेसन फाइव। लेसन फाइव में सबसे पहले हम चीज़ देखेंगे कि यदि किसी शब्द के इंग्लिश में किसी शब्द के आखिरी में यदि एस लगता है या एस है, जैसा कि हम सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए, एक वचन से बहुवचन बनाने के लिए आखिरी में एस लगाते हैं, तो उसे कैसे पढ़ते हैं, बस वही हम देखेंगे कि यदि आखिरी में एस है तो इसका उच्चारण हम किस तरीके से करेंगे। जैसे कैट में एस लगा तो बनेगा कैट्स। देखिए मैंने कैसे उच्चारण किया, इसका उच्चारण होगा स का उच्चारण स होता है, इसका उच्चारण एस का उच्चारण स, क्या होगा स, तो कैट स, क्लियर, कैट स। डॉग में यदि एस लगाया है तो डॉग्स, डॉग्स। पेन में एस लगेगा तो हो जाएगा pens, pens. Pets, pigs, pills and hands. आइए फिर से मेरे साथ पढ़िए। Pets, bigs, pigs, pills, hands, pots, rats, bats, jugs, अब यदि किसी शब्द के आखिरी में या अंत में ई एस लगा हुआ है, जो कि सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए लगाते हैं, तब हम उसे कैसे पढ़ेंगे? तो ई एस का उच्चारण होता है एस, ई एस का उच्चारण होगा एस। तो कैसे पढ़ेंगे? देखिए, ये है बॉक्स और ई एस लगा तो box S, box E S का उच्चारण एस, तो कैसा होगा? बॉक्स एस, बॉक्सेस। तो एस का जो उच्चारण है वो इसमें एक ही मात्रा की तरह मिल जाएगा, तो बॉक्सेस हो जाएगा। तो क्या हुआ उच्चारण? Boxes, boxes, taxes, taxes, foxes, kisses, pieces, watches, watches, glasses, glasses, buses, buses. यह है एपोस्ट्रोफी एस, जिसका मतलब होता है का, जैसे राहुल का, गाय का या की। क्लियर? इसको भी हम स पढ़ेंगे क्योंकि एस का उच्चारण होता है स। जैसे डॉग स, तो थोड़ा सा रुकेंगे फिर स बोलेंगे। Cows, cows, John's, Raj. Clear? Dogs मतलब डॉग का या कुत्ते का, काउज मतलब गाय की, जॉन्स जॉन का, राज रॉच का। क्लियर? एपोस्ट्रोफी एस जिसका मतलब होता है का। नेक्स्ट रूल है या जो हम पढ़ने वाले हैं उसमें किसी शब्द के अंत में यदि ई हो, कि इंग्लिश के शब्दों के अंत में यदि ई हो तो उसका उच्चारण अ होता है। क्लियर? कि इंग्लिश में किसी भी शब्द में यदि आखिरी में ई आता है, इंग्लिश के शब्द की बात कर रहे हैं हम, हिंदी की नहीं, इंग्लिश के शब्दों के अंत में यदि ई हो तो उसका उच्चारण अ होता है। या सिंपली कहें तो यदि किसी शब्द के अंत में ई हो तो हम उसका उच्चारण नहीं करते हैं। किसी शब्द के अंत में यदि ई हो तो हम उसका उच्चारण नहीं करते हैं, या समझ लो उसको हम नहीं पढ़ते हैं। ठीक? या आखिरी में यदि ई है तो हम उसका उच्चारण नहीं करते हैं। क्लियर? देखिए एग्जाम्पल से, बेक, बेक। क्लियर? जैसे बी का उच्चारण ब, ए का उच्चारण ए तो हो गया बे, और के का उच्चारण क, तो बी ए के का उच्चारण हो गया बेक, पर ई का उच्चारण हमने किया क्या? नहीं। क्लियर? तो यदि आखिरी में ई है, यहाँ पे ई है आखिरी में, तो इसका भी उच्चारण नहीं होगा, बेक। नेक्स्ट लेक, तो लेक में भी एल का उच्चारण ल, ए का उच्चारण ए, ले, और के का उच्चारण क, लेक, ल ए क, लेक, और ई का उच्चारण हो रहा है क्या? नहीं, तो लेक। तो रूल समझ में आ गया होगा कि यदि आखिरी में ई है तो हम उसका उच्चारण नहीं करते हैं। टेक, तो मैं पहले पढ़ूंगा फिर उसका उच्चारण आप वही का वही करेंगे। क्लियर? तो फिर से चालू करते हैं। Bake, lake, take, break, snake, cake, make, wake, flake, sake, fake, rake, joke, mail, grade, trade, well, blade, said, app, came, scrape, name, fame, cane, game, frame, plane, eight, hate, cave, wave, date, late, state, gave, brave, gate, plate, save, save, base, base, gaze, case, chase, maze, blaze, ace. यहाँ पर सी का उच्चारण स होगा। सी का उच्चारण बीच में आता है तो वहाँ पर हम स करेंगे। तो ये हो जाएगा एस, रिपीट कीजिए, एस, पेस, प्लेस, एज। और इस शब्द में क्योंकि बीच में है, इस शब्द में जी का उच्चारण होगा ग, सॉरी जी का उच्चारण यहाँ पर होगा ज। एक उच्चारण ग भी होता है, पर इन शब्दों में होगा उच्चारण ज। तो ये शब्द हुआ ए का उच्चारण ए और जी का उच्चारण ज, एज, और ई का उच्चारण नहीं हुआ, एज। फेस, रिपीट कीजिए, face, race, grace, space, cage, trace, page, stage. तो देखिए इन सारे शब्दों में जी का उच्चारण ज हुआ है। Cage, page, stage. Clear. Paste, waste, range, change. तो ये थे हमारे एक प्रकार के शब्द। अब अन्य प्रकार के देखते हैं कि कुछ शब्द के अंत में आर ई होता है। यदि ई के पहले आर है या अंत में आर ई है तो उसका हम उच्चारण क्या करते हैं, अर। कि इंग्लिश के शब्दों के अंत में आर ई हो तो उसका उच्चारण अर होता है। क्लियर। अभी तक हमने जो भी पढ़े शब्द उसमें आर नहीं था, आखिरी में ई था मगर उसके पहले आर नहीं था। मगर यदि आखिरी में ई है और उसके पहले आर है तो उसका उच्चारण अर हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल समझे, जैसे बी ए बे और आर ई का उच्चारण अर। देखिए बी ए का उच्चारण बे और आर ई का उच्चारण अर, तो पूरा उच्चारण क्या हो गया, बे अर। क्लियर है कि स्टार्टिंग में उच्चारण जो होगा वो होगा, मगर आर ई का उच्चारण अर, तो उसके साथ में वो उच्चारण मिल जाएगा बे अर। उसी तरीके से सी का उच्चारण क, ए के, आर ई का उच्चारण अर, के अर। क्लियर, के अर।
D A day अर डे अर। तो चलिए फिर से हम रिपीट करते हैं पढ़ना, और आप भी मेरे बात बोलेंगे। Bear, care, dare, fair, mayor, share, aware, stare. अब है टी एच का उच्चारण। टी एच का उच्चारण होता है द। टी एच का इंग्लिश के कुछ शब्दों में उच्चारण द भी होता है, जैसे टी एच का उच्चारण हुआ द ए टी, क्या हो गया? दैट. टी एच बना, टी एच का उच्चारण द और ए का उच्चारण ए और टी का उच्चारण ट, द ए ट दैट. टी एच ए क्या मिल गया बन के द और ए की मात्रा मिलके दे और टी ट, दे ट। क्लियर है? तो टी एच को हमको क्या पढ़ना है? द, उसके साथ ए मिल गया तो दैट. देन उसी तरीके से टी एच ए क्या हो गया? ये टी एच ए क्या हो गया? दे, क्योंकि टी एच द और ए ए तो दे और एन का उच्चारण न, then. Clear? That, then. Now फिर से रिपीट करते हैं। That, then, the, the, them, them, then, this, then, this. Clear? अब हिंदी के हिसाब से टी एच का उच्चारण थ भी होता है, ठीक, और इंग्लिश के शब्दों में भी टी एच का उच्चारण थ होता है। देखिए कहाँ पर टी एच का उच्चारण इन शब्दों में क्या है? थ। तो आपको इन शब्दों में टी एच को क्या पढ़ना है? थ, थ। टी एच का उच्चारण थ और आई मिला, आई मतलब ई की मात्रा, तो क्या बना? थी।
देखिए टी एच का उच्चारण क्या हुआ? थ। और आई मतलब ई की मात्रा तो ये बना थी और एन का उच्चारण, इस एन का उच्चारण न तो शब्द हुआ थीन। क्लियर है? Thin. Next T H I थी और सी के का उच्चारण क। टी एच आई क्या हुआ? थी और सी के का उच्चारण क। Thick. Clear? Thin, thick. Thin, thick. Repeat. Now अगला बा थ, क्या होगा उच्चारण? बाथ। मेथ, मेथ। पाथ। एक चीज और ध्यान दीजिए, ये पहला उच्चारण हम अभी कर रहे हैं, यहाँ पे एक का उच्चारण ए न होके आ होगा। क्लियर? तो ये पे न होके क्या हो जाएगा? पा। ए का उच्चारण यहाँ पर आ होगा। पा थ, क्या? पा थ। With, with, thumb, breath, breath. एक शब्द और, थैंक्स। थैंक्स में भी टी एच आता है जिसका उच्चारण थ होता है। क्लियर? नाउ नेक्स्ट देख रहे हैं हम एस एच। एस एच का उच्चारण क्या होता है? सभी को पता है स। एस एच का उच्चारण क्या होता है? स। तो कुछ एस एच वाले शब्द हम देखेंगे और पढ़ेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। एस, साथ में रिपीट कीजिए। S, case, lace, race, mess, dish, fish, wish, goes, जोस, cell, sack, sad, cell, scene, sheep, soak, soap, short, shirt. तो ये थे स के उच्चारण। अब हम करेंगे च के उच्चारण वाले शब्द, सी एच वाले शब्द, जिसमें सी एच का उच्चारण होगा च। सी एच का उच्चारण होता है च, और हिंदी बारह खड़े के हिसाब से भी सी एच का उच्चारण होता है च, या च के लिए हम सी एच लिखते हैं। तो आइए शब्द देखें। सी एच का उच्चारण च और ए चेप, देखिए सी एच का उच्चारण हमको पता है क्या होता है, च। सी एच का उच्चारण च और ए का उच्चारण ए की मात्रा ए, चे और पी का उच्चारण प, तो शब्द बना चैप। क्लियर? वैसे ही सब जगह जहां आपको सी एच दिखे उसे हम च पढ़ेंगे। Chat, chat, check, chess, chick, chill, cheap, chin, chop, rich, much, such. Clear? Chop, rich, much, such. Repeat it. अब हम देखेंगे डब्ल्यू एच, जिसका उच्चारण होता व, व। क्लियर? जैसे when, W H का उच्चारण व, ए की मात्रा तो when. क्लियर? एक ई का ई ए की मात्रा के लिए होगा तो व, वह में ए की मात्रा लग जाएगी वे और एन का उच्चारण न, when, when, when. Repeat कीजिए, when, which, which, what, what, where, where, will, well, will, well. Clear है? तो इन वीडियो को बार बार देखें और प्रैक्टिस करें। हो सके यदि आपकी इंग्लिश अच्छी है तो उसको बहुत अच्छा करना चाहते हो आप तो पूरी आवाज़ कम कर दे वीडियो की और अपने आप खुद एक एक सेंटेंस को पढ़ते चलें। जो जो सेंटेंस आते जाते हैं वर्ड्स, उनको एक के बाद एक के बाद पढ़ते चले बिना उच्चारण सुने, पूरी आवाज़ कम करके। पसंद आया हो तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें ताकि आपको आने वाले नए वीडियो मिलते रहें। और पसंद आया है तो लाइक करें। कुछ सुधार करना है, कुछ अच्छा है उसके लिए मुझे सजेशन दें, कमेंट्स करें। Thank you.